हमास और इस्राइल का युद्ध बहुत से मोर्चों पर चल रहा है लेकिन जिस फ्रंट पर सबसे ज़ादा आग लगी है उस मोर्चे पर तीन लोग बहुत बड़े न्यूज मेकर बन चुके हैं इन्हें लेकर जो खबरें गर्म हैं उसने नेतनियाहू को बहुत जादा परेशान कर दिया है पहला हमास चीफ यहया सिन्वार जिसने चौर्डन में हमास पार्ट 3 की शुरुआत कर दी है और यही इसराइल की सबसे बड़ी टेंशन है दूसरे हैं इसराइल के पूरू पूर्व राष्टपती डॉनल्ड ट्रम जिनका दावा है कि अगर कमला हैरिज अमेरिका की अगली राष्टपती बनी तो इसराइल दो साल के अंदर पूरी तरह मिट जाएगा सबसे पहले बात जॉर्डन की जहां विस्ट बैंक और एलन बी ब्रिज क्रॉसिंग पर एक ट्रक ड्राइवर ने इसराइल के तीन सुरक्षा कर्मियों को गोलियों से भून डाला ये ट्रक ड्राइवर जॉर्डन की तरफ से आया अपनी गाड़ी से उत्रा और बॉर्डर गार्ड्स पर गोलियों चलाने लगा इस हमले में तीन सुरक्षा कर्मियों की मौत हुई है जबकि हमलावर भी जवावी कारवाई में मारा गया मारा गया हमलावर जॉर्डन का माहिर अल-जाजी एक ड्रग ड्राइवर था उससे हमास ने अपना हीरो बताया है इसलिए कहा जा रहा है कि क्या जॉर्डन में हमास पार्ट 3 लाँच हो चुका है ये इसराइल के लिए बहुत बड़ा खत्रा है क्योंकि अब नेतनियाहू के उपर तीन तीन हमास मन राने लगे हैं घाजा में हमास पार्ट 1 विस्ट बैंक में हमास पार्ट 2 और अब जॉर्डन में हमास पार्ट 3 इसराइल का तीसरा बड़ा दुश्मन बन चुका है इस्राइली सुरक्षा कर्मियों पर हमले के बाद जॉर्डन की राजधानी अमान में लोग सड़कों पर उतर आए इस्राइल के खलाफ नारे बाजे शुरू हो गई साइक्लों लोगों की भीड माहिर अल-जाजी को अपना नाहिक बता रही है फिलिस्तीन के लोग जॉर्डन में बड़ा प्रोदेर्शन कर रहे हैं फिलिस्तीन को लेकर जॉर्डन में बड़ा समर्थन है और घाजा में बंबारी के खलाफ यहां लगातार प्रोदेर्शन भी होते रहे हैं लेकिन इस प्रदेशन ने जॉर्डन की सरकार को भी हिला कर रख दिया है क्या जॉर्डन में अब इसराइल के खिलाफ नई चिंगारी शोलों में तबदील होगी क्या जॉर्डन की पबलिक अपनी सरकार को इसराइल पर तबाव डालने के लिए मजबूर करेगी क्या ये प्रदेशन साबित करता है कि अब हमास का उपरेशन अब जॉर्डन से भी शुरू हो जाएगा अधी लामलिये तुएकिद अन्हाथी लमारक लेसे मारक तल फिलस्तिनीन वाहद हम विस बैंक और जॉर्डन के बॉर्डर पर हुए हमले के बाद अमान और बाकी इसराइल के जंडे जलाए जा रहे हैं लोग मिठाईयां बाट रहे हैं ये साफ साफ नेतनियाहू को मेसेज है कि उनके खिलाफ अब जॉर्डन में एक नया मोर्चा खुल चुका है जिसे हमास पार्ड थरी कहा जा रहा है अब तीसरे मोर्चे पर ऐसे हमलों को रोकना उनके लिए आसान नहीं होगा ये बात नेतनियाहू से जादा बाइडन के लिए बहुत बड़े तनाव की वज़े बन सकती है फिलहाल पश्चिम एशिया की मीडिया में इसराईल के पूरु परदानमंत्री एहुद बराक के एक बयान से बहुत जादा चर्चा है इसराईल के हयुम अखबार को दिये इंटरिव्यू में नितनियाहू को ले करके एहुद बराक ने बहुत सखत बात कह दी है एहुद बराक ने कहा है कि सच बहुत कड़बा है इसराईल ना साथ अक्टूबर को जीता ना इसराईल मौजुदा युद जीत रहा है सच्चाई ये है कि हम हार की चौखट पर खड़े हैं अब इस बयान का मतलब क्या निकाला जाए क्योंकि टार्गेट पर तो साफ साफ नेतनियाहू है युद हारने वाली बात सुनकर इसराईल में तनाव बढ़ने लगा है अपने पूरु परदान मंतरी की बात नेतनियाहू और उनके सरकार को बहुत बेचैन कर दिया है और अब ये बेचैनी इसराईल की फौज में भी फैल सकती है और यही सबसे बड़ा खत्रा है इसलिए रक्षा मंतरी यो गैलन्ट को घाजा के मोर्चे पर जाकर बताना पड़ा कि आल इस वेल इसराईल युद हारने नहीं जा रहा यो गैलन्ट बार बार इसराईल के मोर्चे पर जाते हैं लेकन अजबार उनका सेनिकों के बीच पहुंचना बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि एहुद बराकने इसराईल में खत्रे की घंटी बजा दी है अजब आज़ा जगीं लासीग एच्टे हम अतारोट चलानो गम लेकने लेकना लेकने लेकने लेकन पैसावाद सेन्वावाद गाला बार जात्रोट डवाद लेकना बार इसराईल आपने देखा पहले नियूजमेकर घंट चीफ यहया सिनवार जिसन जॉर्डन में हमास पार्ट 3 की शरुवाद कर दी है आपने दूसरे न्यूजमेकर को देखा इसराइल के पुर्व प्रधान मंतरी एहुद बराग जिनोंने दावा किया है कि घाजा और लेबनान मोचे पर इसराइल की 100% गैरेंटी है अब देखिए तीसरे न्यूजमेकर हैं अमेरिका के पुर्व राष्टपती डॉनल्ड ट्रम्प जिनका दावा है कि अगर कमाला हैरिस अमेरिका की अगली राष्टपती बनी तो इसराइल दो साल के अंदर पूरी तरह मिट जाएगा इसराइल के मिटने और खत्म होने की चेताउनी दे रहे हैं डॉनल्ड ट्रम्प वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के सेंट्रल कमांड के जनरल माईकल कुरिला ने इसराइल की मिलिटरी लीडर्शिप से मुलाकात की है इस दौरान जनरल कुरिला को बताया गया कि घाजा से लेकर वेस्ट बैंक में ऐसे आपरेशन चलाए जा रहे हैं और साथ ही साथ एरान के खत्रे को लेकर भी बहुत सी बातें की गई है क्योंकि एरान ने अब तक हमास चीफ इसमाईल हानिया के मुर्डर का बदला नहीं लिया है ये मेटिंग साफ साफ बता रही है कि तेहरान को लेकर तेल अव्यू में बहुत बड़े फैसले लिये गए हैं इस वक्त इसराइल और अमेरिका की ऐसी मेटिंग को लेकर सबसे ज़ादा अलर्ट इरान है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने ने भी अपने कमांडरों को एक चितावनी भरी सलह दी है खामने ने कहा है कि दुश्मनों पर कभी यकीन नहीं करना चाहे समझाते को लेकर कितनी भी बाते क्यों ना की जाए इसली पश्ची मेशिया के आस-पास का इस वक्त अबल रहा है क्या फारस की खाडी में कुछ बहात पुरा होने वाला है उबलत समंदर में कोई है जो तेजाव डाल कर यहां युद्ध करना चाहता है चार देशों के नाम लिए जा रहे हैं यह है इरान, इसराइल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साजिश सितंबर के महिने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या सितंबर के महिने में इरान और इसराइल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका और रूस दोनों शामिल होने जा रहे हैं अगले 48 घंटे इरान और इसराइल दोनों के लिए बहुत एहम हैं विल्हाल अगला एक्शन क्या होगा इसका पूरा कंट्रोल इरान के पास भी है और इसराइल के पास भी है इसराइल में अमेरिकी जनरल कुरिल्ला का दोरा बताता है कि अमेरिका इस वक्त इसराइल को लेकर कोई बड़ा फैसला कर सकता है और इस फैसली के टार्गेट पर हमास नहीं बलकी एरान होगा